कि देखो दोस्तों अब यहां चेक कैसे रीड किया जाता है वह हम इस छोटे वीडियो में बताने वाले हैं चेक के अंदर तीन तरह के किरतार होते हैं एक उता है ड्रॉवर एक उता है ड्रॉवी और एक उता है पेई हम हमेशा इस बारे में confused रहेते हैं कि पेई कौन है ड्रॉवी कौन है ड्रॉवर कौन है तो आज मैं आप सब को यह बताने वाला हूँ कि इन तीनों शब्द का मतलब क्या होता है ड्रॉवर हम उसे कहता है जो चेक को लिखता है जो बनाता है जो किसी दूसरे को देता है ड्रावी हम उसे कहते है जिस बैंक में हम जाके उसे जमा करते है जो बैंक उस चेक का पैसा देने वाली होती है और पेई हम उसे कहते है जिसे पैसे मिलने वाले होते है अगर मैं चेक लिखे देता हूँ मैं तो मैं रहूंगा ड्रावर अगर मैं किसी को दे रहा हूँ मेरे दोस्तको तो वो रहेगा पी मतलब जिसको मैं चेक दे रहा हूँ और वो पे जो है मतलब मैंने जिसको चेक दिया हुआ है वो जाके अपने बैंक में जमा कर देगा और जो बैंक रहेगा उसे हम कहेंगे ड्रॉवी तो simple बाशा में अगर हम drawee कहेंगे तो bank को drawee कहेंगे जिसे हम check दे रहे customer समझ लो उसे हम pay कहेंगे और जो drawer होता है जो owner होता है check का उसे हम drawer कहेंगे धन्यवाद दस्तो